नमस्कार दोस्तों, मैं अमित और आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल poultry Knowledge पर स्वागत है। और दोस्त, आज मैं बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाला हूँ और वो है पर्दा को आपको कब उठाना चाहिए। जैसे कि आपको पता है कि विंटर का मौसम अभी एंड होने वाला है, तो इस टाइम को कोहरा बहुत आ सकता है। तो बाहर चलिए, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। वो जो कोहरा है अगर आपके फार्म के अंदर घुसेगा तो हंड्रेड परसेंट आपको गारंटी है कि आपके फार्म में सीआरडी होगा ही। तो दोस्त चलिए बाहर में एक बार आपको वेदर का सिचुएशन एक बार दिखा देता हूँ। तो दोस्त आप देख पा रहे हैं कि नज़दीक का मेरा जो फार्म है वो भी ठीक तरह से देख नहीं पा रहा हूँ। तो इस तरह से अगर आपका वेदर होगा सुबह में तो आपको डेफिनेटली पर्दा को गिरा के रखना चाहिए। अगर बड़ा चिक्स है तो आपको पर्दा को डेफिनेटली जिस साइड से कोहरा घुस रहा है उस साइड में पर्दा जो है पर्दा को गिराना चाहिए। और दोस्त अगर ये जो कोहरा है, ये कोहरा अगर आपका फार्म के अंदर घुसेगा तो सौ बीमारी आ जाएगा। मतलब जैसे कि आपका broiler का एज अगर थर्टी डेज हो गया तो उस थर्टी डेज में अगर ये कोहरा आ जाएगा तो सीआरडी डेफिनेटली आएगा और सीआरडी के कारण से आपका जो बॉडी वेट है वो भी हैम्पर होगा। और उस टाइम को आप अगर कोई एंटीबायोटिक देना चाह रहे हो तो उसमें भी आपका चिक्स का जो एवरेज बॉडी वेट है वो भी थम सा जाएगा या तो फिर घट भी सकता है। बहुत सारे फार्म्स में ऐसा भी देखने के लिए मिला कि विंटर सीजन में टोटल जो बैच है बढ़िया चल रहा था, लेकिन बैच जैसे ही मतलब थर्टी या फिर थर्टी टू डेज हो गया तो उस टाइम को आ, उसके फार्म का कुछ पर्दा के प्रॉब्लम में बोलिए या तो फिर हवा के प्रॉब्लम में बोलिए, उसके अंदर हवा या फिर कोहरा आ गया तो चिक्स में सीआरडी आ गया। तो उस टाइम का क्या सबसे जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम मैं आप, आपको एक बार बता देता हूँ कि उस टाइम को मतलब थर्टी टू डेज़ अगर आपका broiler का एज है तो उस टाइम को आप अगर कोई भी एंटीबायोटिक यूज़ करेंगे तो चिक्स का जो एवरेज बॉडी वेट है वो घट भी सकता है। और जैसे ही मान लीजिए कि आपका broiler का बर्ड्स का एज था बत्तीस दिन में दो किलो, अगर नेक्स्ट डे में 1950 ग्राम हो गया तो एफसीआर जो है एफसीआर डबल करके बढ़ेगा, मतलब ज़्यादा हो जाएगा। तो आपको पर्दा ठीक तरह से मैनेजमेंट करना चाहिए। और सबसे अहम बात है कि सुबह के टाइम में डेफिनेटली अगर कोहरा फार्म के अंदर घुसेगा तो बहुत बीमारी आ सकता है, तो इस तरह से आपको मैनेजमेंट करना चाहिए दोस्त। तो दोस्त मैं इसी के साथ समाप्त करता हूँ ये वाला वीडियो। वीडियो अच्छा लगने पर प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जाके हर poultry फार्म भाई को मेरा सूचना मिल सके, उसका लाभ हो सके। धन्यवाद।